हलो फिरेंड दगल्फ टेक्निकल में आपका सौगत है और हमेशा की तरह एक नई वीडियो में आप सब का सौगत करता हूँ है आज हमारा टोपिक है वह काफी डिफरेंट मिंस यह है इस टेलिंग लिफ्टिंग का मैं बढ़िचन करेंगे-स तरीके माइब है tेलिंग- L Natürlich है जैसा आप देखें होंगे कुछ भी एक मैट्रियल को तो करियन सब्सक्राइब आता इसको हम लोग tandem करते हैं लेकिन सेम उसी तरीके से एक load को हम लोग इस तरीके से हमें उसको वार्टिकल पोजिशन में करना है means horizontal position से हमें वार्टिकल पोजिशन पर करने के लिए इससे हम tailing करते हैं जिसको हम लोग काफी जगह पर use करते हैं जैसे कोई हमें ऐसा material है इस दिशा में हमें वार्टिकल दिशा में चाहिए या हमें उस material को पल्टी करना है या हमें कुछ ऐसा करना है तो हम उस load को calculation किस तरीके से करेंगे आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको practical में बताऊंगा कि ह हमacing लोड का calculation कैसे करेंगे अगर हमारे पास इतना length का कोई material है किरेन A और किरेन B तो किरेन A पर कितना load जाएगा और किरेन B पर कितना load जाएगा तो वह मैं आपको practical ज्रूर मैं लास तक बने रहे ताकि मैं आपको इक practical भी मी बताँ कि calculation हम किस तरीके से करेंगे तो आप यह practical देखिए चलो हम चलते हैं tailing lifting plan हम लोग किस तरीके से बनाएंगे तो इस वीडियो में हम लोग tailing lifting के बारे में जानेंगे कि tailing lifting जैसा मैंने आपको इस वीडियो के अंदर explain किया है कि tailing lifting जब भी हम लोग कोई load को देख रहे हम लोग टेल करेंगे मतलब होरिजेंटल पोजिशन से हम लोग कुछ इस तरीके से वाटिकल पोजिशन में करेंगे तो उसमें लोड कितना आएगा कौन से किरन पर कितना लोड आएगा जैसे किरन ए और किरन बी तो आई होप इस वीडियो में मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा तो सबस्क्राइम हिए सैन्टर का सेंटर अविड़ेटी देखना है 280 वहां से हमें इसका कितना मीटर आएगा जैसे हाँ पर हमने 8 मिटर यहां। अट मी Nataly e릴 डेलिया है ये कुरश तो हुआ है यह 12 मिटर यह यहां तक प्ता करें आपको material का weight डालना होगा जैसा आप देख रहे है calculation में तीस टन multiply हम 8 करेंगे जब 8 करेंगे तो हमारा जो value आएगा 240 240 को हम लोग divide करेंगे divide किस से करेंगे 12 मेंटर से करेंगे 12 मेंटर हम लोग यहाँ पर लेकर आए तो हमारा weight आ गया इस जगा पर जैसा आप देख रहे 20 टन हमारा यह weight आ गया है जैसे यह देख रहे हैं यहाँ पर 20 टन आया तो हमें यह तो पता चल गिया है किरिन पर 20 टन जाएगा दुसरा किरिन पर हम पता करेंगे कि कितना weight जाएगा तो सबसे पहले हम लोग weight ले लेंगे 30 टन फिर हम लोग multiply 4, 4 मेटर जैसे यह जो 4 मेटर है 4 मेटर करेंगे इसका जो value आएगा 120 आएगा 120 को हम लोग divide करेंगे किस से total 12 मेटर से जब हम लोग total 12 मेटर से करेंगे तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर 10 टन आ गया मतलब करेंग ए 10 टन उठाएगा और करेंग भी 20 टन जाएगा क्योंकि यही आपका main करेंग है तो उसके हिसाब से आप करेंग कापसिटी ले सकते है कि हमें इस load को उठाने के लिए इसको load को टेलिंग करने के लिए हमें कौन सा करेंग चाहिए जैसा जब आपको पता चल जाएगा कि हमें यह करेंग चाहिए तो आप करेंग उजगा पर चेंज कर सकते है जैसा यह calculation है आप इस calculation को याद रखे आई होग यह calculation काफी easy है आप भी 2-3 बार practical करें आपको जरूर समझ में आएगा लेकिन इसमें और भी और भी जादा advance है जो lifting engineer को चाहिए कि जब भी इसका load का angle जैसा जैसा moment होगा पर एक्जामपल जैसा जैसा load का अभी load ऐसा है आपने जो calculation किये proper है लेकिन जब भी load का moment होगा इस तरीके से उसका load capacity अलग-अलग हर दिशा में change होगा हर दिशा में change होगा लेकिन यह होगा कैसे यह आपको कैसे मानों पड़ेगा इसके लिए काफी steady करना होगा लेकिन आप यह चीज़ याद रखे आप इस चीज़ को save करने के लिए किरिन का capacity उजगा पर आप दो गुना तिन गुना ज़ादा रखे जब आप ऐसा capacity निकाल लिए जिसा आप यहाँ पर देख रहे हैं 20 टन आ सकता है तो आप कम से कम 40 टन capacity का किरिन यहाँ पर लगाए ताकि आपके पर 20 टन आएगा यह हो सके तो आप यहाँ पर 30 टन लगाए जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं आपका 10 टन वेट आ रहा है किरिन बी पर तो यहाँ पर जब आप देख रहे हैं कि 10 टन वेट आएगा तो यहाँ पर आप कम से कम 30 टन का किरिन ज़रूर लगाए तो आपको यह प्लाइनिंग मिलेगा लेकिन ये जैसे जैसे आप engineering में जाएंगी तो वहाँ पर आपको अच्छे तरीके से पता चलेगा इसका एक software आता है हमारे पास कभी हमें time मिलेगा तो मैं आपको इन चीजों के बारे में और भी बारिकी से बताऊँगा कि कौन-कौन से moment में जैसे अभी हम लोग tailing करेंगे ये horizontal position है जब हम लोग इसको tailing करेंगे horizontal position से vertical position तो इसमें capacity हर moment में change होगा आपको मैं कभी और बताऊँगा laptop में समझाँगा तो वो चीज आप जरूर समझेगे लेकिन अभी ये जितना काम चलाओ है ये काफी ज़ादा है आपको ये कोई भी question कर सकता है आप खुद questions को solve कर सकते हो आप इसको practical भी कर सकते हो जिसा मैं हमेशा side पर इस इन चीज़ों का practical भी करता हूँ और देखता भी सही में ये चीज़ काम करता है कि नहीं और बहुत अच्छे से काम करता है ये चीज़ आपको कोई भी नहीं बताएगा YouTube के अंदर या कोई भी site के अंदर आपको इन चीज़ों के बारे नहीं बताएगा कि किस तरीके हम लोग calculation करेंगे calculation काफी लोग करते हैं लेकिं उसमें आपको काफी लोग उल जाते भी है मैंने आपको सेम ये formula बता ये formula को आप बिल्कुल भी use करिए और आप जाचिए कि उस क्रेंड में कितना capacity बता रहा है मतलब जिसा आप slide देख रहे हैं आपको load calculation करने के बाद है खुद आप एक practical ले side पर कि slide में कितना load आ रहा है जो मेरे calculation क्या वही आ रहा है या दूसरा different आ रहा है आप इन चीज़ों पर जरूर practical करें I hope इस वीडियो में आपने बहुत को सिखा अगर इस वीडियो को सिखा तो इस वीडियो को like और share जरूर करे और इस वीडियो के अंदर आप comment जरूर करें ताकि मैं आर भी आगे next वीडियो जो और भी इससे अच्छा लेकर आओ तो फिर मिलते हैं next वीडियो में I hope जैसा आपने ये practical देखा टेलिंग lifting का तो हम इस तरीके से calculation करेंगे practical lifting का तो आप इस वीडियो को like और share जरूर करें और अपने दोस्तों तक इसको और भेजे ताकि उसके पास भी और knowledge इंप्रूब हो सके तो फिर मिलते हैं next वीडियो में और next topic पर जाई ही ही